हालो फ्रेंट्स, वेल्कम टो आई चैनल स्टडी फोर यू, सो गाईज, आज के इस वीडियों आम लोग देखने वाले हैं, जो आपका SAC MTS का एक्जाम होने वाला है, 13 जून से लेकर 20 जून तक, उसके लिए हाली के एक्जाम में, TCS के द्वारा जितने भी प्रस्ण पूछ हैं, उन सभी प्रस्णों को जो है, इस वीडियो में डिसकस करने वाले हैं, तो जिन भी कैनेट्स का आग्याने वाले सिप्टों में, SAC MTS का एक्जाम होने वाला है, मैं आपको 100% ये गैरंटी देता हूँ, कि आपके SAC MTS का एक्जाम में, यहां से प्रस्ण जरूर पूछ जाएंगे, तो वीडियो को जो है, लास्ट तक जरूर देखेगा, और आप सरी क्वेश करता हूँ, अभी तक आपने मेरे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है, तो SAC MTS एक्जाम से रिलेटेड पलपल की अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीज और भगल में आपको एक गंटे का निशान भी दिख रहा होगा, तो आप उसे भी जरूर प्रेश कर दीजेगा, तो चले वीडियो को स्टार्ट करते हैं, तो आपका प्रिणा था कि अलार्मेल वल्ली किस नेते से संबंदित है, तो देखें यह जो आपके अलार्मेल वल्ल यह आपका रेफलेसिया आर्नोल्डी है, तो रेफलेसिया आर्नोल्डी है आपका करेक्टेंसर होगा, बात कर ले इसका आकार कितना है, तो देखें इसका जो आकार है वो तीन फीट है, और वजन की बात कर ले तो 11 से 15 किलोग्राम तक जो है इसका वजन होता है, नेक्स्ट या फिर नौवी सदी के सुरुवात में इस विश्विद्याली की अस्थापना की गई थी, तो आपका वंस पूछा गया था, तो पाल वंस आपका करेक्ट एंसर होगा, नेक्स्ट कोश आपका आप रहा था, कि रंगीन महल करनाटक के किस सहर में इस्तित है, तो देखें यह आपका रंगीन महल है यह आपका विदर सहर में इस्तित है, तो विदर आपका करेक्ट एंसर होगा, नेक्स्ट कोश आपका आप रहा था, कि कॉंग्रेश समाजवादी दल, यानि कॉंग्रेश सोसलिस्ट पार्टी की जो अस्थापना है यह कब होई थी, तो देखें 1934 में जैपरकास नारायन, रामनोहर लोहिया और आचारे नरेंदर देव ने इसकी अस्थापना की थी, तो 1934 आपका करेक्ट एंसर होगा, नेक्स्ट कोश आपका रहा था, कि स्वामी विवेका नंत के बचपन का नाम पूछा गया था, तो देखें स्वामी विवेका नंत के जो बचपन का नाम था ना, वो नरेंदर नाथ दद था, तो नरेंदर नाथ दद आपका करेक्ट एंसर होगा, नेक्स्ट कोश आपका रहा था, कि ओलंपिक में लागतार दो पदक जीतने वाली भारत की महिला खिलाडी कौन है, तो देखें ये जो आपकी पीवी ये लागतार दो ओलंपिक पदक जीतने वाली भारत की एक मात्र महिला खिलाडी बनी थी, और ये ज़ रिऊ ओलंपिक 2016 में, ये रजद पदक, यानि सिलवर मेडल जीती थी, और टोकिय ओलंपिक 2020 में, ये ब्रॉंज मेडल यानि कान से पदक जीती थी, तो पीवी सिंदु आपका correct answer होगा नेक्स्ट कोश आपका आप रहा था कि लास्ट डेप्यूटी चेर्मेन ओफ लैनिंग कमीशर यानि योजना आयोग के अंतीम उपाद्यच कौन थे जो जैसा कि आपको पता कि 2015 में योजना आयोग का नाम बदल कर आपका नीती आयोग कर दिया गया था और मोहन सिंग कॉंग्रेश शरकार के दौरान 2014 में ही स्री मॉन्टेंग सिंग एहलू वालिया जो है इस आयोग के अंतीम उपाद्यच थे तो मॉन्टेंग सिंग एहलू वालिया आपका करेक्ट एंसर होगा बात कर ले नीती आयोग जो अभी वट्मान में इसका नाम है नीती आयोग के वट्मान में इसके उपाद्यच कौन है तो यह आपके सुमन बेरी हैं तो यह भी आपको ध्यान में रखना है इसके अलाव अभी नीती आयोग के जो अध्याच होते हैं वो भारत के प्रधान मंत्री होते हैं नेक्स्ट कोश आपका यह आप रहा था कि फैलोवेट सीप योजना यह जो किस राजजी द्वारा सुरू किया गया है तो देखे हाली में 2022 में उत्तर परधेश सरकार द्वारा फैलोवेट सीप योजना यह सुरू किया गया है तो उत्तर परधेश आपका करेक्ट एंसर होगा नेक्स्ट कोश आपका यह आप रहा था कि माइक्रोसॉप्ट वर्ड में हेडर और फूटर यह जो कहां इस्तित होता है तो देखे हेडर और फूटर की बात कर ले तो यह आपका इंसर्ट टैब में जो इस्तित होता है तो इंसर्ट टैब आपका करेक्ट एंसर होगा नेक्स्ट आपका यहापर कोशन है था कि राजकोसए वर्स यानि फिस्कल एयर में कितने quarter होते हैं राजकोसए वर्स की बात कर ले तो इसमें आपके 4 quarter होते हैं तो चार आपका correct answer हो नेक्स्ट को चाप काप रहाता कि भारत के रास्ट मंडल विदेयक 1925 को कितने मौलिक अधिकार की जो है मांग की गई थी तो देखे 1925 में एनी बेसेंट द्वारा तयार किये गए भारत के रास्टमंडल विद्यक में जो है टोटल आपके साथ मूल अधिकारों को विस्वेस रुप से जो है वो मांग किया गया था तो साथ आपका यहां पर correct answer होगा next कोश आपका आप रहा था कि which states people are multi-dimensional poverty index report poor est यानि जो आपका नीती आयोग के द्वारा multi-dimensional poverty index report जो जारी किया जाता है उसमें 2021 में जो है आपका poor est यानि गरीब राज्य जो है ये कौन रहा था तो ये जो आपका second shift में भी पूछा गया था तो देखे 2021 में multi-dimensional poverty index में जो गरीब राज्य जी रहा था ये आपका बिहार राज्य जी रहा था उसके बाद जो आपका जार्खंड राज्य जी रहा था उसके बाद जो आपका उत्तर परदेश राज्य जी रहा था का सुरोत नहीं है तो ये आपका यहाँ पर correct answer होगा next question आपका यहाँ पर रहा था कि bing ये जो है क्या है तो देखे ये जो आपका bing है ना एक search engine है जिसे Microsoft जो है वो लेकर आया था तो search engine आपका correct answer होगा next question आपका यहाँ पर रहा था कि a person who works in sleeping is called यानि आपका English में one word substitution से आथा कि नींद में चलने वाले वैक्ति को जो है क्या कहा जाता है तो इसे जो आपका subnambulism कहा जाता है तो यह आपका यहाँ पर correct answer होगा next question आपका यहाँ पर जैनित का जो है सीनोनीम पूछा गया था तो देखे जैनित का जो मतलब होता है न वो चरम बिंदू या फिर सिस्र बिंदू होता है तो देखे इसके option जो दिये हुए थे वो आपका height दिया गया था तो height जो होता है यह आपका जैनित का जो है सीनोनीम होता है तो height आपका यहाँ पर correct answer होगा नेक्स्ट आपका फर्स इप में आथा कि Google Maps ने भारत में Street View सेवा किस कंपनी के साथ मिलकर जो है वो लाँच की है तो देखे हाली में Google Map ने जो है दो अस्थानिय कंपनी Genesis International और टेक महिंद्रा के साथ मिलकर भारत के 10 सहरों में जो है अपनी Street View सर्विस जो है वो लाँच की है तो Genesis International और टेक महिंद्रा आपका यहाँ पर correct answer होगा नेक्स्ट कोश का कि रानी की वाव किस राज्य में इस्तित है तो देखे यह जो आपका रानी की वाव है ना ये गुजरात के पार्टन में इस्तित है तो गुजरात आपका correct answer होगा बात कर ले रानी की वाव के बारे मे तो देखे यह जो आपका रानी की वाव है ना एक बावडी यानि सिडिदार कुआ है जिसका निर्मान 163 इस्वी में जो है सोलंकी राजवन्स के राजा भीम देव प्रतम की असमरीती में उनकी पतनी जो है रानी उद्यामती के द्वारा करवाए गया था तो ये fact आपको इस विरासत अस्तल में जो है वो सामिल किया गया था तो ये सारे fact आपको ध्यान में रखना है नेक्स्ट कोश आपका यह आप रहा था कि सार्दा अधिनियम ये जो है किस से संबंदी था तो देखे बाल विवा निरोध अधिनियम 1929 को ही जो है सार्दा अधिनियम के नाम स जाना जाता था और ये जो अधिनियम था ना ये आपका 28 सितंबर 1929 को पारित किया गया था और इस अधिनियम के तहट लड़कियों की साधी की उम्र जो है वो 14 साल और लड़कों के लिए 18 साल जो है वो तैग की गई थी और बाद में एक संसोधन के माध्यम से जो है इसे लड़कियों के लिए 18 और लड़कों के लिए जो वो 21 कर दिया गया था तो सारदा धिनी अमिगे जो है किस से संबन दी था तो यह आपका बाल विवा से संबन दी था तो बाल विवा आपका करेक्ट एंसर होगा नेक्स्ट कोशन आपका यहाप रहा था कि होली तेवहार य ना ये मार्च के महीने यानि फागुन मास में जो है ये मना जाता है तो आपसन में आपका फागुन मास दिया गया था तो फागुन मास आपका करेक्ट एंसर होगा नेक्स्ट कोशन आपका आप रहा था कि निम्नलिखित में से कौन सा सासक जो है पल्लव वंस का सासक नहीं है तो सबसे पहले हम लोग पल्लव वंस की बात कर ले तो देखे पल्लव वंस की जो अस्थापना है ना ये 575 इश्वी में सिंग विश्णू के द्वारा जो है पल्लव वंस की अस्थापना की गई इसके अलावा पल्लव वंस की राजधानी भी पूछा जाता एक्जाम में तो सब जो थे आपके पल्लव वंस के साजक थे तो इन में से तीन तो आपका आपसन में दिया गया था और चौथा जो आपसन मुझे मिला था बच्चो द्वारा एक तो आपका हर्सवर्धन आपसन मिला है और बच्चो ने ये भी बता है कि हर्सवर्धन ना देकर जो है ये प्र कोई भी दिया होगा ना वो आपका correct answer होगा क्योंकि आपके प्रभाकर वर्दन और हर्स वर्दन ये दोनों जो थे वो आपके पुछ से भूती once के जो है आपके संबंदी थे ना कि पल्लव once के तो इन में से जो भी दिया होगा वो आपका right answer होगा next question आपके आप रहा था कि निम्न लिखित में से कौन सी नियाए पालिका यानि जुडैसरी की जो है मुख्य विसेशता है तो आपके option में एक दिया गया था कि नियाए पालिका की स्वतंत यानि भारत का जो संबीधान है ना वो नियाए पालिका को वास्तों में जो वो स्वतं बनाता है और नियाए पालिका की स्वतंता ये जो आपका नियाए पालिका की मुख्य विसेशता है तो ये option आपका correct answer होगा next question आपके आप रहा था कि which one of the following is the most recent land form यानि निम्न लिखित में से कौन सा जो एक नविंतम भू आकरीती है तो आपके option में आपका हिमालियन और न correct answer होगा next goals आपका यहां प्राय था कि 2001-2011 के बीच सबसे नियुंतम जनसंख्या घहनत वाला राज्जी पूछा गया था तो देखे 2001-ạnh बीच जो सबसे नियुंतम जनसंख्या घहनत वाला राजजी रहा था वह आपका अरुणाचल परदेश राजज्य रहा था की जनगना में भारत का जनसंक्या घनत्व कितना रहा था तो देखे भारत की बात कर ले तो ये 382 व्यक्ति प्रति वर्ग किलो मीटर रहा था वहीं अगर सबसे जादा जनसंक्या घनत्व अला राज जी कौन सा रहा था तो ये आपका बिहार रहा था बिहार का जो जनसंक्या घनत तो रहा था ना वो आपका एक हजार एक सो दो व्यक्ति प्रति किलो मीटर रहा था तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है और मैं आपको ये भी बता दू कि आपके हर सिप्ट में एक जो है आपका दोहजार इग्यारे की जिनगना से जो है जरूर प्रश्ण पूछा गया था कि सबसे छोटा राज्जी जो है जनसंक्या की दृष्टी से कौन रहा था 2011 की जनगना में तो देखे जनसंक्या की दृष्टी से सिखीम जो था ना वो आपका सबसे छोटा राज्जी रहा था और छेत्रपल की दृष्टी से जो है गोवा जो है वो आपक ध्यान में रखना है, next question आपका यहाँ पर रहा था, कि लगूवित यानि microfinance जो है, यह किस समीती के द्वारा लाए गया था, तो देखें यह जो आपका microfinance है ना, यह आपका मालिगाम समीती के द्वारा लाए गया था, तो मालिगाम कमीटी आपका correct answer हो, और देखें मैं आपको यह भी बता दू कि मालिगाम समीती अगर आपका option में नहीं दिया गया था ना, तो फिर आपका एक C रंगराजन समीती करके दिया होगा, तो देखें यह जो आपका C रंगराजन समीती था ना, यह देश में वित्य समावेशन पर जो एक रिपोर्ट तयार किया था, और वित्य समावेशन में सुधार के लिए सिफारी जो वो की थी, तो अगर option में C रंगराजन समीती दिया था, तो यह आपका फिर correct answer होगा, नेक्स्ट को शाम कहा पराया था, कि भारत में पहली जो ओद्योगिक निती की घोशना है न, यह कब की गई थी, और आपके option में जो exact date पूछा गया था, तो देखें भारत सरकार ने 6 अपरेल 1948 को जो है, अपनी पहली ओद्योगिक निती घोशित की थी, और यह जो है किसके पेश किया गया था, तो 6 अपरेल आपसन में दिया गया था, तो 6 अपरेल आपका correct answer होगा। किसका फूल फूल होता है, तो यह आपका correct answer होगा, नेक्स्ट कोश आपका यहाँ पर आया था, कि 2021 में केंद्रिय स्वास्त और परिवार कल्यान मंत्री, यह कौन बने थे, कोशन में जो आपका केंद्रिय मंत्री के बारे में दिया गया था, ठीक है, तो देखें, 2021 में मंसुक मंडाविया को बनाए गया था, और मंसुक मंडाविया ने यह किसका अस्थान ग्रहन गिये थे, तो यह डॉक्टर हर्सवर्दन की जगा जो लिये थे, तो यह भी आपको ध्यान में रखना है, तो मंसुक मंडाविया आपका correct answer होगा, नेक्स्ट कोश आपका यहाँ रहा था कि नई दिल्ली में किसके द्वारा जो है, एक नित विद्याले की अस्थापना वो किया गया था, तो देखे पंडित बिर्जु महराज ने अपना खुद का जो नित विद्याले है ना, जो की विद्याले का नाम कलासरम है, जो कलासरम जो विद्याले था ना, वो आपका दिल्ली में सुरू किया गया था और ये पंडित बिर्जु महराज के द्वारा सुरू किया गया था तो पंडित बिर्जु महराज आपका करेक्टेंसर होगा बात कर ले पंडित बिर्जु महराज के बारे में क्योंकि यहां से भी आपके प्रेशन बनते हैं तो देख उनके जो दो चाचा थे एक तो आपके संबू महराज थे और दूसरे आपके लच्छू महराज थे इसके अलावा पंडित बिर्जू महराज की पिता जी और उनके गुरू का नाम पूछा जाता है तो देखे पंडित बिर्जू महराज के जो गुरू थे ना वो उनके पिता ही थे और उनके पिताजी को जो नाम था वो अच्छन महराजचा जो की कथक नेते से ही जो संबन्दी थे तो यह आपको ध्यान में रखना है और यह जो आपका कथक नेते है ना यह आपका उत्तर परदेश राज जी का एक सास्त्रे नेते है इसके अलावा इन्हे जो है भारत नागरीक सम्माने वो आपका कौन सा है तो भारत रतन है, दूसरा वो आपका पदम विभूशन है, तीसरे की बात कर ले तो ये आपका पदम सरी है तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट आप का यहाँ पर क्वेश्चन है था कि केरल उच्छ न्याले ने कौन से विवादित अधिनियम को जो है लागु कर दिया था तो देखे केरल उच्छ न्याले के द्वारा या फिर केरल राज्य पाल जो आपके मुहम्मद आरिफ तेना उनके द्वारा जो है अरजुन पुरुषकार 2021 में कितने खिलाडियों को जो है यह दिया गया है तो देखे 2021 की बात कर ले तो अरजुन पुरुषकार जो है यह खेल और असपरदाओं में उत्कृष्ट परदेशन के लिए 35 खिलाडियों को जो है अरजुन पुरुषकार दिया गया है तो 35 आप कि कंप्यूटर में फाइल को सेव करने के लिए जो है किस बटन का परियोग किया जाता है तो देखे कंप्यूटर में फाइल को सेव करने के लिए जो है आपका Ctrl-Plus-S shortcut की जो है वो उपयोग किया जाता है तो Ctrl-Plus-S आपका correct answer होगा Next question आपका आप रहा था कि shortcut key to go up one page in document यानि आपके documents में one page पे जाने के लिए जो है क्यों सा shortcut की परियोग किया जाता है तो यह जो आपका Ctrl-Plus-Page आप आपका shortcut की परियोग किया जाता है तो Ctrl-Plus-Page आप आपका correct answer होगा Next question आपका आप रहा था कि SuperScript की shortcut key पूछी गई थी तो देखे SuperScript का जो shortcut key होता है वो आपका Ctrl-Plus-C++ होता है तो Ctrl-Plus-C++ आपका correct answer होगा सबसे जादा सर्च करने वाली website का नाम पूछा गया था तो देखे सबसे जादा जो सर्च करने वाला website है वो आपका Google है तो Google आपका correct answer होगा कि भारत ने किस टीम को हरा कर जो है Under 19 Vishu Cup 2022 का खिताब जीता है तो देखे भारत ने जो है Final में England टीम को हरा कर जो है Under 19 Vishu Cup 2022 का जो है ये पांचवा खिताब जीता है तो England आपका यहाप एक correct answer होगा बात कर लिए भारत कब कब जो है Under 19 Vishu Cup का खिताब जीता है तो पांच बार जीत चुका है कि ICC Under 19 Vishu Cup 2022 के Final Match में जो है Player of the Match ये जो है कौन बने थे तो देखे 2022 के Final में जो Player of the Match ये भारत के All-Rounder प्लियर राजा अंगत बावा जो है ये बने थे तो ये भी आपको ध्यान में रखना है इसके अलावा Player of the Series कौन रहे थे तो देखे दचिन अफरीका के डिवाल्ड ब्रैबिस जिरोंने केवल 6 पारियों में जो है 506 रन मार कर ये जो Player of the Series बने थे तो ये भी आपको ध्यान में रखना है नेक्स्ट कुछ आपका याप रहा था कि बावर का जो है सासनकाल कब से कब तक रहा था तो देखे मुगल वन्स के संस्थापक बावर का जो सासनकाल है ये 1526 इसवी से लेकर 1530 इसवी तक रहा था तो 1526 से 1530 आपका correct answer होगा इसके अलावा बावर का पूरा नाम पूछा जाता है एक्जाम में तो देखे बावर का जो पूरा नाम है वो आपका जहरुदीन मुहम्मद बावर था और बावर का जन्म कब हुआ था तो 14 फरवरी 1483 को जो है फरगना में इनका जो है वो जन्म हुआ था यहां से एक प्रेशन और एक्जाम में पूछा जाता है कि बावर जो है फरगना की गदी पर कब बैठा था जैसे कि पानीपत का प्रतम जो युद्ध है ये कब लड़ा गया था तो 1526 में लड़ा गया था इबराहम लोदी और बावर के मद्ध लड़ा गया था जिसमें बावर जो है वो विज़ई रहा था ये आपका एक्जाम में प्रहश्न पूछा भी गया था कि चंदेरी का युद्ध जो है ये किन के मध्धे लड़ा गया था तो देखे चंदेरी का युद्ध है ना ये मेदनी राय और बाबर के मध्धे लड़ा गया था जिसमें बाबर जो है वो वीज़ाई रहा था तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है नेक्स्ट कोशन आपका अपरा था कि नंदा देवी रास्ट्रे अभ्यारन ये जो किस राज्जी में इस्थीत है तो देगे ये जो आपका नंदा देवी रास्ट्रे उध्यान है ना ये आपका उत्रा खंड के चमौली जीले में इस् इसे विसुधरवर अस्तल की सूची में वो सामिल किया था, तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है, इसके अलावा उत्राखंड में रास्टे उध्यान देख लीजे, जैसे कि जीम कॉर्वेट नैसनल पार्की ये भी आपका उत्राखंड में है, नंदा देवी रास् सिंधु सभयता का पुरात्विक अस्तल, दाइमाबाद, ये जो किस राज्य में इस्तित है, तो देखें सिंधु सभयता का पुरात्विक अस्तल, ये जो आपका दाइमाबाद है, ये आपका महराष्ट राज्य के एहमदाबाद नगर जीले में प्रवर नदी के बाएं त पर इस्तित है तो ये भी आपको ध्यान में रखना है इसके अलाबाददाई वाँबाद जो अस्त्तल है इसे 1958 में बीपी बूप डीकर के द्वारा ये खोग जा गया था तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है नेक्स्ट कोशा अपको यह आप रहा था कि भारतिय सं बंद में औसर की समानता का गारंटी देता है और ये जो अनुछेद है ना ये राज्य को किसी के भी खिलाप केवल धर्म, नसल, जाती लिंग, वंस, जन्व, अस्थान या इन में से किसी एक के अधार पर भेदवाव करने से रोगता है तो अनुछेद सुल्ला आपका अन्सर होगा, नेक्स्ट को शाप कहाँ आप रहा था कि भारत का पहला खारे पानी का लाल्टेन कौन सा लांच किया है जो LED लैम्प को बिजली देने के लिए समुदरी जल का उप्योग करता है तो देखे 14 अगस्त 2022 को केंद्री पृतिव विज्यान मंत्री जितेंद्र सिं के द्वारत का पहला खारा पानी लाल्टेन रोसनी नामक को लांच किया गया है जो LED लैम्प को बिजली देने के लिए समुदरी जल का उप्योग करता है तो रोसनी आपका नाम पूछा गया था तो रोसनी आपका करेक्ट एंसर होगा नेक्स्ट कोश आपके यहां पर रहा था कि 2011 की जनगन्ना में हिंदू, मुस्लिम और इसाही का परसेंटेस पूछा गया था तो देखे कली में आपको 17 पेपर हुआ था उसमें आपको यह कोशन करवाया था तो देखे 2011 की जनगन्ना की अनुशार भारत की जो आपका आबा पालन करते थे 2.3 परसेंट जो इसाही धर्म का पालन करते थे तो इसलाम वाले में 14.2 आपका करेक्ट एंसर होगा और इसाही धर्म वाले में आपका 2.3 परसेंट आपका करेक्ट होगा वही अगर सिख धर्म की बात कर ले तो 1.7 परसेंट जो है वो सिख धर्म का पालन करत नेक्सिकक आपकी है आपर रहा है कि भारत्य तेंटेंट और के इंगलालेंट के प्रधान-वंतरी तो गोज़ेती है, कि कौँ नेक्सिक कोछ़ आपका रहा हैं पर होगा। तो देखें यह जो आपका मकड सक्रांती तबहार है तो यह हर साल जो जनवरी महीने में ही मनाए जाता है तो यह तो अन्सर आपका नहीं होगा इसके अलावा तीन ओप्सन क्या थे वो जो आप कमेंट करके जरूर बता दीजेगा नेक्स्ट कोश आपका है अपराय था कि निमनलिकित में से किसे जनवरी 2022 में भारत का मुखे आर्थिक सलाकार यानि चीफ एकोनॉमिक एडवाईजर के रूप में वो न्यूक्त किया गया है तो देखें भारत सरकार ने डॉक्टर वी अनिंत नागेश्वरन को जो है नया मु स्ट्रेंथिनिंग फार्मासियूटिकल्स इंडेस्ट्री यानि SPI के तह जो है तीन नई योजनाएं जो है वो सुरू की है तो देखें केंद्रे रसायन और उर्वरक मंत्राले ने हाली में जो है फार्मासियूटिकल छेतर में सूच में लगू और मध्यम उद्मों को होगा तो यह आपका केंद्रे रसायन और उर्वरक मंत्राले जो आपका यहां पर करेक्ट एंसर होगा नेक्स्ट को आपका आप रहा था कि नीती आयोग के गरीबी सुचकांग 2021 की अनुशार देश के सबसे गरीब राज यह कौन से है तो देखें नीती आयोग के द्वारा जो आपका सुचकांग 2021 में जारी किया गया था उसमें बिहार का 51.9% जनसंख्या जो है वो गरीब है वह अगर जारखन की बात कर ले तो 42.16% जो है वो जारखन के जनसंख्या जो वो गरीब है थर्ड पर आपका उत्तर परदेश आता है उत्तर परदेश के 37.79% अबादी जो है वो गरीब है और सुचकांग में मद्य पर्देश के जो है 36.65 परतीसत जो है ये चौते अस्थान पे है जबकि मेगाले में 32.67 परतीसत के साथ जो है ये पांचवे अस्थान पे है तो आपके option में जो है जारखंड दिया गया था तो जारखंड में आपको बता दू कि ये second number पर रहा था बिहार आपके option में नहीं दिया गया था तो जारखंड आपका यहां पर correct answer होगा नेक्स्ट कोश आपका यहां पर रहा था कि मुद्रा योजना के तहत सीसू योजना में जो है अधिक्तम रिन ये जो है कितना दिया जाता है तो देखे मुद्रा योजना क जो है वो रिन दिया जाता है तो पचास हजार आपका correct answer होगा वहीं अगर किशोर योजना की पूछ ले तो किशोर योजना में जो आपका पचास हजार से लेकर पांच लाख रुपे तक जो वो दिया जाता है बात कर ले तरून योजना के तहत तो देखे तरून योजना क तह जो है पांच लाग से लेकर दस लाग जो है वो रिंद दिया जाता है तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है लुधियाना में जन्मे कर्तार सिंग सरावा को जो है 17 नुवंबर 1915 को जो है लाहोर सेंटरल जेल में जो वो फांसी दी गई थी और इसके अलावा अमरी सर के जगत सिंग को भी फांसी दिया गया था तो आपके option में या तो कर्तार सिंग सराबा दिया होगा या फिर जापका जगत सिंग दिया होगा तो इन दोनों में से जो भी दिया होगा वो आपका correct एंसर होगा कि कथक नीथे में 2020 में ये किसे पदम स्री मिला था तो 2020 की बात कर लें तो कथक नीथे में ये पूरसोतम दधीच को दिया गया था तो पूरसोतम दधीच आपका correct एंसर होगा कि माइक्रो फाइनेंस यह किस से संबंदित नहीं है तो देखें माइक्रो फाइनेंस यह आपका बैंकिंग के रीन से संबंदित है तो आप्सन में क्या दिया गया था आप कमेंट करके जरूर बताईएगा इसके अलावा एक आपका हर्याली योजना इन में से किस से संबंदित नहीं है पूछा गया था तो देखे हर्याली योजना जो है यह मुख्य रूप से पर्यावरन से संबंदित है तथा पेड़ पौधे एवं जल सनरचन से संबंदित है यानि जो यह आपका हर्याली योजन यानि निम्नलीखित में से किस पंचवर्सिय योजना में भारत में उच उपस देने वाला किस्म कारिक्रम HYBP वो सुरू किया गया था तो देखें तीसरी पंचवर्सिय योजना जिसका अवदी 1961 से 1966 रहा था और इसी अवदी में जब भारत 1962 में चीन के साथ और फिर 1965 में पाकिस्तान के साथ यूद में गया था और देश 1965 में वीशन सूखे के चपेट में आ गया था और इसमें जब क्रिशी में सुधार और हरित करांती की सुरुवात हुई थी और 1965 में HYBP कारिक्रम भारत में हरित करांती के एक भाग के रूप में वो सुरू किया गया था तो तीसरी पंचवर्सिय योजना आपका यहाँ पे करें गया था